और वहीं Surinder Kapoor के निधन पर डॉक्टर जगदीश चंद्र ने भी शोक जताया है।
देश की सबसे बड़ी और प्रगतिशील न्यूज़ एजेंसी ANI के chief operating officer Surinder Kapoor के निधन से इंडस्ट्री को बहुत ज़बरदस्त धक्का लगा है। ख़ास तौर पर कंपनी के मालिक संजीव प्रकाश और स्मिता के लिए यह एक अपूरणीय क्षति है। सुरिंदर जी 40 साल पहले दूरदर्शन में कैमरामैन की नौकरी छोड़कर ANI में आए थे और 40 वर्ष तक वहाँ रहने के बाद कल जब उन्होंने अंतिम सांस ली तो उस दिन भी वो ANI में अपना काम करके शाम को घर पे लौटे थे। उनका योगदान इंडस्ट्री में इतना है कि आज शायद ही कोई मीडिया हाउस होगा देश में जहां उनके द्वारा ट्रेंड किए गए व्यक्ति काम न कर रहे हों। हम यह आशा करते हैं कि अब ANI में उनके पुत्र नवीन कपूर अपनी चिर परिचित मुस्कान और हंसते हुए चेहरे के साथ उनकी विरासत को कंपनी में आगे बढ़ाएंगे। दुख और गम की इस घड़ी में हम ईश्वर से दुआ करते हैं कि ईश्वर दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान करे और उन्हें अपने चरणों में जगह दे।